ms word की इस वीडियो में आज हम जानेंगे टेक्स्ट इफेक्ट एंड Typography के बारे में। टेक्स्ट इफेक्ट एंड Typography में काफ़ी सारी प्री डिफाइंड स्टाइल मिलती है। इसके अलावा काफ़ी सारे और भी ऑप्शन मिलते हैं जिससे कि आप अपने कंटेंट यानी अपने टेक्स्ट को फॉर्मेट कर सकते हो। सबसे पहले मैं अपने इस टेक्स्ट को डबल क्लिक करके सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद मैं जाऊँगा टेक्स्ट इफेक्ट एंड Typography पे। यहाँ पर देखिए काफ़ी सारी प्री डिफाइंड स्टाइल मिल रही है। जिस स्टाइल पर आप जाओगे इसके नीचे आपको इसकी डिटेल भी दिखाता है, जैसे कि फिल बता रहा है वाइट, Outline बता रहा है ब्लू, एक्सेंट कलर फाइव और Shadow. तो यहाँ पर मैं इस कलर पे क्लिक करूँगा, ये जो हमारा Font Style था ये हमारा इस पे आ गया है हमारे टेक्स्ट पे। तो इसकी जो Outline है वो अभी ब्लू है। मैं इसकी Outline का कलर चेंज करना चाहता हूँ तो इसके लिए मैं इसको सिलेक्ट करूँगा। इसके बाद यहाँ पर मैं Outline में जाऊँगा और यहाँ पर देखिए ऑरेंज कलर पे क्लिक करूँगा तो इस पर ऑरेंज Outline आ जाएगी। ठीक है, डबल क्लिक करके सिलेक्ट करा, चलते हैं Outline पे और यहाँ पर देखिए मोर Outline कलर पे जाओगे तो और भी कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि स्टैंडर्ड में देखिए काफ़ी सारे कलर मिल रहे हैं आपको। इसके अलावा आप कस्टम पे जाओगे तो यहाँ पर भी आपको कई सारे कलर के ऑप्शन मिल जाते हैं। अब आपके पास यहाँ पर एक एरो मिल जाता है, इस एरो की मदद से आप अपने कलर की ब्राइटनेस और डार्कनेस को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो। अगर आप इस एरो को नीचे ले जाओगे तो आपके कलर में डार्कनेस यानी ब्लैक कलर ऐड होगा, और अगर आप इस एरो को ऊपर ले जाओगे तो इस कलर में ब्राइटनेस यानी वाइट कलर ऐड होगा। ठीक है, तो इसकी जो कलर की आप ब्राइटनेस और डार्कनेस को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो। जैसे यहाँ पर मैं ये ब्लू कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब मैं इसको चाहता हूँ इसकी ब्राइटनेस को इंक्रीज़ करना, तो देखिए मैं इसको ऊपर करूँगा तो इसमें मैंने ब्राइटनेस यानी वाइट कलर ऐड करा तो अब ये पर्पल हो गया है। ओके पे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए पर्पल कलर की Outline आ गई। डबल क्लिक करेंगे, सिलेक्ट करेंगे, टेक्स्ट एंड Typography पे जाएंगे, Outline मोर Outline कलर पे क्लिक करा। आप इसमें आरजीबी कलर मोड भी दे सकते हो, यानी रेड ग्रीन ब्लू, आपको यहाँ पर इनका कोड डाल देना है, आरजीबी कलर आ जाएगा। एचएसएल कलर भी डाल सकते हो, ह्यू सेचुरेशन और ल्यूमिनेशन, तो यहाँ पर आपको इसका कोड नंबर डाल देना है तो वो कलर आ जाएगा। इसके अलावा आप यहाँ पर हेक्सा डेसिमल डाल सकते हो, तो हेक्सा डेसिमल हैश से स्टार्ट होता है, तो आप ये कलर कोड डालोगे तो वो कलर यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, गूगल पे सारे कलर मिल जाते हैं, R G B, S S L और हेक्सा डेसिमल। किसी भी कलर का कोड आप कॉपी करके यहाँ डाल दोगे, कलर की Outline आ जाएगी या कलर आ जाएगा। चलते हैं फिर से हम टेक्स्ट एंड Typography पे और Outline पे। इसके बाद देखिए यहाँ पर है वेट, यहाँ से आप अपनी Outline का जो साइज़ है उसको इंक्रीज़ कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर सिक्स पॉइंट आ रहा है, काफ़ी ज़्यादा दिखा रहा है, मतलब टेक्स्ट ही नहीं दिख रहा। यहाँ पर देखिए इसको मैं कम करता हूँ तो देखिए वन पॉइंट फोर मतलब वन एंड हाफ आ रहा है, फोर। यहाँ पर मैं इसको वन पॉइंट करूँगा तो कुछ इस तरीके दिख रहा है, और थ्री पॉइंट करूँगा तो ये ज़्यादा ही हो गया, तो मैं इसको वन पॉइंट ही रहने देता हूँ। ठीक है, आपको जैसा ठीक लगे आप इसकी जो Outline की वेट है उसको आप इंक्रीज़ कर लेना। इसके बाद देखिए यहाँ पर डैशेस आ रहा है, मतलब जो Outline है उसका स्टाइल है। यहाँ पर देखिए अभी सॉलिड यानी सिंगल लाइन डॉटेड ले सकते हो। तो देखिए बहुत अच्छा लग रहा है ये डॉटेड वाला मेरे को। मैं इसको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है, शानदार। ठीक है, मैं इसको थोड़ा जूम आउट करता हूँ और फिर से चलते हैं यहाँ पर। और देखिए इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन है। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा थिक थिक बता रहा है, स्क्वायर डॉट है ये स्क्वायर, और यहाँ पर डैश बता रहा है डैश, और यहाँ पर स्क्वायर डॉट बता रहा है। तो काफ़ी अच्छे स्टाइल है, यहाँ पर आप इनको यूज़ कर सकते हो। ठीक है, जो भी आपको ठीक लगे। इसके बाद देखिए नेक्स्ट जो हमारे पास ऑप्शन होता है, यहाँ पर जो इसकी Outline है ना, मैं यहाँ पर सिंपल ले देता हूँ। ठीक है, जो सिंगल लाइन होती है। मैं अपने इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करता हूँ। इसके बाद चलते हैं यहाँ पर Shadow पे, तो हम Shadow दे सकते हैं। Shadow देखिए हमारे पास आउटर है, इनर है और पर्सपेक्टिव है। आउटर में जो Shadow होती है वो आपके कंटेंट यानी आपके टेक्स्ट के बाहर होती है। तो देखिए मैं इस पर क्लिक करूँगा तो मैं इसको जूम करके दिखाता हूँ, तो आप देख सकते हो यहाँ पर Shadow आपके टेक्स्ट के बाहर दिखा रहा है। ठीक है, तो ये आउटर Shadow है, आउटर Shadow. और इनर Shadow जो होती है वो हमारे टेक्स्ट के अंदर काम करती है। जैसे कि ये इनर Shadow है, तो यहाँ पर देखिए मैं इस Shadow को लेता हूँ, ये वाली Shadow को। तो देखिए यहाँ पर मैं जूम करके दिखा रहा हूँ, Shadow का जो लेवल बहुत कम कर रखा है, इस वजह से यहाँ पर Shadow इतनी दिख नहीं रही है। ठीक है, तो अगर आपको Shadow का लेवल इंक्रीज़ करना है तो वो कैसे करेंगे, इसके लिए देखिए यहाँ पर Shadow ऑप्शन होता है, सबसे नीचे Shadow ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन है। तो यहाँ पर देखिए ट्रांसपेरेंसी, इसको देखिए आप इंक्रीज डिक्रीज करोगे तो देखिए Shadow का लेवल वगैरह आप कर सकते हो। तो देखिए मैंने जैसे ही इसको ज़ीरो परसेंट करा तो देखिए कितना डार्क डार्क आ गया। मैं इसको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ, देखिए, ठीक है। और अगर मैं इसको हंड्रेड परसेंट करूँगा, ट्रांसपेरेंस मतलब बिल्कुल ही मैंने Shadow को गायब कर दिया। ठीक है, तो यहाँ से आप इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो Shadow. यहाँ पर आप Shadow का जो कलर है उसको भी आप चेंज कर सकते हो। तो देखिए मैंने ऑरेंज कलर, तो अब ये ऑरेंज कलर की Shadow आ रही है और काफ़ी अच्छा लग रहा है। मैं अगर इसकी ट्रांसपेरेंसी ज़ीरो कर दूंगा तो कितना बढ़िया लग रहा है। इसके अलावा देखिए जो परफेक्ट होता है, जो प्रीसेट, ये तो प्रीसेट है, अभी हम इसको यूज़ करेंगे। इसके अलावा आप इसको ब्लर वगैरह भी कर सकते हो, थोड़ा सा अगर करना चाहो, लेकिन ऐसे ही ठीक है। एंगल आप दे सकते हो कि कहाँ से आप Shadow इस पर अप्लाई करना चाहते हो। तो देखिए कुछ इस तरीके से आप अपना इसको चेंज कर सकते हो। मैं थोड़ा और जूम करके दिखा दूँ जिससे कि आपको और भी अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, तो एंगल यहाँ से देखिए, एंगल देखिए चेंज हो रहा है हमारा Shadow, तो आप इस तरीके से इसको चेंज कर सकते हो। मैं इसको थोड़ा सेंटर में कर दूँ, बढ़िया लगेगा। डिस्टेंस आप कितना देना चाहते हो Shadow में, तो देखिए आप ये भी अप्लाई कर सकते हो यहाँ से। ठीक है, तो यहाँ पर इतना डिस्टेंस ठीक लग रहा है।
इसके बाद देखिए Reflection, Reflection के बारे में अभी हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पर मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ और हमारा कंटेंट कहाँ चले गया, मैं इसको जूम आउट करता हूँ, ये रहा, ठीक है। थोड़ा सा और जूम आउट करते हैं इसको, हाँ, डबल क्लिक करके सिलेक्ट करा और इस पे गए मैं, और यहाँ पर देखिए जो Shadow, यहाँ पर मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप Shadow को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो। आउटर के बारे में बताया, इनर के बारे में बताया, इनर हमारे टेक्स्ट के अंदर होती है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर पर्सपेक्टिव आ रहा है। पर्सपेक्टिव क्या होता है, आपके टेक्स्ट के जहाँ पर आपको डायरेक्शन सेलेक्ट करोगे वहाँ पर आपको टेक्स्ट की जो Shadow होती है वो सिलेक्ट शो होती है। जैसे देखिए यहाँ पर बता रहा है कि अपर लेफ्ट, इसके अलावा यहाँ पर अपर राइट और यहाँ पर बिलो बता रहा है। तो यहाँ पर देखिए आपको डिटेल भी बता रहा है, यानी उसका नाम बता रहा है कहाँ पर Shadow शो होगी। तो यहाँ पर मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ देखिए हमें इस टेक्स्ट के नीचे यहाँ Shadow शो हो रही है। अब आप चाहते हो इसको थोड़ा इंक्रीज डिक्रीज करना, तो मैंने आपको सेटिंग्स के बारे में बताया। Shadow ऑप्शन पे जाओगे और यहाँ से आप इसकी सेटिंग को एडजस्ट कर लेना। जैसे कि इसके ट्रांसपेरेंसी में कम कर देता हूँ तो देखिए थोड़ा सा ये अभी ठीक नहीं दिख रहा, इसका थोड़ा साइज़ इंक्रीज़ करते हैं तो देखिए ये थोड़ा सा कुछ इस तरीके से। इसका एंगल थोड़ा सा हम चेंज करते हैं। एंगल देखिए मैं यहाँ पर इसका थोड़ा सा कम करता हूँ, ठीक है। तो आपको इसमें थोड़ा सा इसको यूज़ करते रहना पड़ेगा। देखिए डिस्टेंस आ रहा है ये, और इसका जो कलर है, इसका जो इसको पहले मैं ब्लर है ना, ये ब्लर मैं नहीं चाहता, कुछ ज़्यादा ही ब्लर हो रहा है, ठीक है। इसको हल्का सा ब्लर करना चाहता हूँ मैं, बिल्कुल हल्का, इतना हल्का ठीक है। इसका कलर मैं देना चाहता हूँ यहाँ ब्लू कलर, तो यहाँ पर मैं ब्लू कलर दे देता हूँ, ठीक है। बाकी आपको जैसा ठीक लगे आप इसमें दे देना, ठीक है। यहाँ पर मैंने ये ऑप्शन बता दिए, ठीक है। और ये प्रीसेट वही है जो हम यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं, पर्सपेक्टिव, इनर, आउट, आउटर, ठीक है। तो इसको मैं क्लोज़ करता हूँ और यहाँ पर ये जो मैंने इसमें Shadow दी है ना पर्सपेक्टिव वाली, इसको मैं रिमूव कर दूँगा, ठीक है। तो मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पर जाऊँगा और Shadow में जाके यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ नन, ठीक है। मैं Shadow इस पर मैंने रिमूव कर दिया। नेक्स्ट देखिए ऑप्शन देखते हैं, यहाँ पर Shadow के बाद है हमारे पास Reflection का, तो आप Reflection कर सकते हो। नीचे की तरफ देखिए शो हो रहा है, ठीक है। यहाँ देखिए कुछ बढ़िया सा लग रहा है, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो ये देखिए रिफ्लेक्ट कर रहा है। इसमें भी हमारे पास ऑप्शन होते हैं इसकी सेटिंग के लिए, थोड़ा आप एडजस्ट करना चाहो तो देखिए Reflection ऑप्शन पे जाओगे तो यहाँ देखिए हमारे पास ये ऑप्शन आ रहे हैं। यहाँ पर आ, कलर बता रहा है, कलर आप जैसे कि मैंने ऑरेंज दे दिया तो ऑरेंज कलर में शो होगी यहाँ पर, ठीक है। ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज़ करोगे एकदम, देखिए हंड्रेड परसेंट करोगे तो वो गायब ही हो जाएगा। गायब नहीं हुआ यहाँ पर क्योंकि वो Shadow नहीं है। यहाँ पर देखिए इसका साइज़ इंक्रीज़ करोगे तो देखिए साइज़ आ गया। सॉरी, मैं गलती से मैं Shadow पे अप्लाई कर रहा था, मैं मेरे को Reflection पे अप्लाई करना था, इस वजह से शायद वो काम नहीं करा। तो यहाँ देखिए ट्रांसपेरेंसी जो है वो, इसकी ट्रांसपेरेंसी अगर मैं इसको कम करूँगा तो देखिए यहाँ पर अगर ट्रांसपेरेंसी बढ़ा दूंगा तो बिल्कुल ही गायब होएगा। इसकी ट्रांसपेरेंसी कम करूँगा जितनी उतना वो शो होगा, ठीक है। अगर मैं ज़ीरो कर दूंगा ना तो पूरा ही शो होगा वो, देखिए अच्छी तरीके से। इसके अलावा आप इसके साइज़ को इंक्रीज़ डिक्रीज़ कर सकते हो जितना आप दिखाना चाहो, ठीक है। यहाँ देखिए इतना दिखाना है या पूरा दिखाना है तो पूरा। ब्लर करना चाहते हो जितना आप, तो यहाँ पर से आप इसको ब्लर वगैरह कर सकते हो। थोड़ा सा मैं कुछ ज़्यादा ही ब्लर कर दिया, आ, हल्का सा इतना ब्लर ठीक है, कुछ ज़्यादा ही मैंने कर दिया है ना। सिलेक्ट करना पड़ेगा सबसे पहले अपने टेक्स्ट को, तो यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा ब्लर कर देता हूँ, बस इतना बहुत है, ठीक है। डिस्टेंस आप कितना रखना चाहते हो अपने कंटेंट के नीचे, मतलब कितनी दूरी पे वो शो हो। तो ये Reflection के ऑप्शन थे। तो यहाँ पर मैं अपने इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करता हूँ फिर से DevelopersGuides वाले को, और यहाँ चलते हैं टेक्स्ट एंड Typography पे, और यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ नो यानी नन, ठीक है। मैं इसमें Reflection वगैरह अप्लाई नहीं करना चाहता। Glow, Glow दे सकते हो आप। तो यहाँ देखिए काफ़ी सारे यहाँ पर Glow आ रहे हैं। Glow क्या करता है, आपके जो कंटेंट होता है उसके आउटर साइड में आपको यहाँ पर कलर देगा और इनर साइड में भी कलर देगा। आउटर एंड इनर दोनों तरफ आपको कलर देगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं ये कलर सेलेक्ट कर लिया मैंने ऑरेंज। तो देखिए यह आउटर में भी है और इनर में भी है, ठीक है। आउटर और इनर साइड दोनों साइड में हमें Glow कर रहा है हमारे फॉन्ट को। इसमें भी हमें कुछ ऑप्शन मिलते हैं, Glow में चलते हैं और यहाँ देखिए more colour more glow option पे जाओगे तो यहाँ से देखिए आप कलर सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर मोर कलर पे जाओगे तो स्टैंडर्ड कलर सेलेक्ट करना चाहो, कस्टम कलर मैंने आपको बता ही दिया है, कलर सेलेक्ट करके डार्कनेस ब्राइटनेस इंक्रीज़ कर सकते हो, आर जी बी कलर डाल सकते हो, हेक्साडेसिमल एच एस एल कलर डाल सकते हो, ठीक है। अगर आपको ये यूज़ करना नहीं आता तो कमेंट कर देना, मैं बता दूंगा किस तरीके से R G B, S S L और हेक्साडेसिमल कलर यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर चलते हैं और यहाँ देखिए इसमें और भी ऑप्शन होते हैं, ठीक है। Glow ऑप्शन पे जाओगे तो वही ऑप्शन मिलेंगे जो आपको Shadow Reflection में मिले। यहाँ पर आप इसकी ट्रांसपेरेंसी को इंक्रीज़ कर सकते हो, डिक्रीज़ कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने ज़ीरो करा तो देखिए कैसा दिख रहा है। सॉरी मैंने Reflection में कर दिया है इसको। मैं यहाँ पर चलता हूँ Glow में, तो देखिए Glow में यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी है। देखिए मैं इसको हाँ, मैंने ज़ीरो कर दिया तो एकदम ही ऑरेंज कलर दिख रहा है। मैं अगर इसको हंड्रेड परसेंट कर दूंगा तो एकदम ही गायब हो जाएगा, ठीक है। तो ट्रांसपेरेंसी जब हम इंक्रीज़ करते हैं ना हंड्रेड परसेंट, तो वो एकदम से अनविजिबल हो जाता है, ठीक है। इन मतलब विजिबल ही नहीं होगा। और अगर आप उसकी ट्रांसपेरेंसी ज़ीरो रखोगे तो वो पूरा अच्छी तरीके से दिखता है, ठीक है। साइज़ यहाँ पर आप इंक्रीज़ कर सकते हो अपने इस Glow का, तो देखिए कितना आप इसको दिखाना चाहते हो और कम दिखाना चाहते हो तो कुछ इस तरीके से, जैसे कि इस तरीके से, है ना। कलर आप यहाँ से चेंज कर सकते हो अपने इसका जो आप यहाँ पर जो Glow कर रहा है। तो मैंने यहाँ पर ब्लू कलर दिया तो देखिए ब्लू कलर में अब ये शो कर रहा है Glow.
इसको हम क्लोज़ कर देते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है उसको देखते हैं टेक्स्ट एंड Typography में, और इसको मैं थोड़ा सा और जूम आउट कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ चलते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन है Number Styles, और नंबर जो स्टाइल्स होते हैं ना ये हमारे नंबर पे वर्क करता है। तो यहाँ देखिए मैं नंबर लिख लेता हूँ, मैंने लिखा one two three, one two three लिखा और यहाँ पर मैं टैब दे देता हूँ। ठीक है, सिलेक्ट करा मैंने, यहाँ चलते हैं और देखिए नंबर। तो अभी देखिए डिफ़ॉल्ट है, यहाँ पर हम चाहेंगे इस पर प्रोपोर्शनल लीनिंग पे, तो ये कुछ डिफ़ॉल्ट ही लग रहा है, कुछ ज़्यादा आपको इसमें लगेगा नहीं चेंजेस, लेकिन आप नीचे जाओगे तो हल्का फुल्का आप चेंज लगेगा। और प्रोपोर्शनल ओल्ड स्टाइल पे जाओगे तो ये आप जो थ्री देख रहे हो, वन टू थ्री आपका थोड़ा सा नीचे आ रहा है। और अगर आप टेबुलर ओल्ड स्टाइल पे जाओगे तो देखिए थ्री आपका और भी नीचे आएगा, देखिए यहाँ पर और भी नीचे आ रहा है। ठीक है, मैं इसमें देखिए इसकी फॉर्मेटिंग को क्लियर करता हूँ। ठीक है, फॉर्मेटिंग मैंने क्लियर कर दी बिल्कुल, जिससे कि आपको और अच्छे से समझ में आए। और इसका जो Font Style है ना मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ, इसको सिलेक्ट करके Font Style इसका इंक्रीज़ कर देता हूँ। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर मैं जाता हूँ और Number Styles में देखिए यहाँ पर मैं इस पर जा रहा हूँ तो देखिए एकदम थ्री नीचे आ गया और देखिए और नीचे आ गया। तो ये नंबर पे अप्लाई होता है। ठीक है, इसके बाद देखिए यहाँ पर Ligatures आ रहे हैं, ये आपका काम होता है एफ आई पे। कैसे, जैसे कि यहाँ पर मैंने लिख दिया एफ आई, ठीक है, मैंने यहाँ पर लिखा फील्ड, तो देखिए अभी ये जो एफ आई है ये हमारा क्या है, कनेक्ट है, यानी ये जुड़ा हुआ है एफ और आई। तो देखिए यहाँ पर हमें ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर देखिए लिगेचर में आप इसको नन कर दोगे तो कुछ इस तरीके से दिखेगा। ठीक है, और ये जो है ये कैलिब्री फॉन्ट और कुछ ही फॉन्ट पे वर्क करता है आपका। ठीक है, सभी फॉन्ट पे वर्क नहीं करता Ligatures. ठीक है, स्टैंडर्ड ओनली में भी आपको वैसे ही दिखाएगा, स्टैंडर्ड एंड कॉन्टेक्चुअल पे भी आपको यही दिखाएगा। ठीक है, नन करोगे तो आपको ये नहीं दिखाएगा। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट हमारा स्टैंडर्ड सेलेक्ट होता है। इसके अलावा देखिए इसमें एक और होता है, जैसे कि यहाँ पर मैं स्टूडेंट लिख देता हूँ। ठीक है, मैंने स्टूडेंट लिखा और इसको सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पर मैं जाऊँगा तो देखिए लिगेचर में हमारे पास ये होता है एक हिस्टोरिकल एंड पता नहीं क्या लिखा है ये, डिस्क्रिशनल, ठीक है, कुछ इस तरीके से ही लिखा है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए एस टी हमारा कुछ इस तरीके से कनेक्ट हो गया। ठीक है, इसके बाद देखिए नेक्स्ट जो है हमारे पास वो है Stylistic Sets. स्टाइलिश सेट में आप अपना एक कस्टम सेट बना सकते हो, तो कैसे बना सकते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कुछ कंटेंट, जैसे कि यहाँ पर मैंने लिख दिया DevelopersGuides. ठीक है, इसके बाद देखिए मैं इसको डबल क्लिक करके सिलेक्ट करा और फॉन्ट के इस एरो पे क्लिक करूँगा, फॉन्ट ग्रुप का जो ये एरो होता है, यहाँ पर देखिए स्टाइलिस्टिक, यहाँ पर हम जाएंगे एडवांस्ड में, ठीक है, यहाँ पर एडवांस एक ऑप्शन मिलता है और यहाँ पर देखिए Stylistic Sets आ रहा है। यहाँ पर डिफ़ॉल्ट की जगह देखिए काफ़ी सारे नंबर मिलते हैं। यहाँ पर मैं वन सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ पर देखिए मैं कुछ स्टाइल कर देता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर Font Color दे दिया, सॉरी Font Style दे दिया अपना, कैलिब्री दे दिया मैंने, और इसका जो Font Color है मैंने दे दिया ऑरेंज, Underline दे दिया। अब मैं जब ओके पे क्लिक करूँगा तो देखिए मेरे इस कलर पे यहाँ पर ही आ जाएगा। तो ये मैंने एक स्टाइल बना दिया, ठीक है। यहाँ पर देखिए जैसे कि इस पे जाएंगे तो देखिए यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे देखिए स्टाइल आ रहा है। इसी तरीके से आप अपने स्टाइल बना सकते हो। ये डिफ़ॉल्ट होता है। इसके अलावा देखिए वन टू थ्री फोर, तो ये सब आप सेट्स बना सकते हो। इसके लिए आपको जाना है फॉन्ट ग्रुप में और फॉन्ट ग्रुप में एडवांस में, और यहाँ पर देखिए आप अपने नंबर को सिलेक्ट करिए और वो स्टाइल आपकी ऐड होती जाएगी। तो ये हमारा टेक्स्ट एंड Typography था जो कि मैंने आपको कंप्लीट बताया डिटेल में। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye, thank you and take care.